Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope मेरी पूरी यूट्यूब फैमिली बहुत अच्छी होगी। तो एक रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो नहीं किया, डिस्क्रिप्शन में लिंक है तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और वैसे मैं आपको बता देती हूँ, अंतरा सिंह ऑफिशियल से मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, तो आप लोग जाके वहाँ फॉलो कीजिए। वहाँ मैं रील्स बनाती हूँ, अगर आपको पसंद आए तो मेरे रील्स को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अभी मैं सुबह सुबह नहाई हूँ, नहाने के बाद मैंने उससे पहले घर के कुछ काम किया है। अभी मैं जा रही हूँ पूजा करने के लिए और आज मैंने पहनी अपनी ये वाली साड़ी। और आप लोग कैसे हैं मुझे कमेंट कीजिएगा। आप लोग का जब कमेंट पढ़ती हूँ ना तो सच में दिल बहुत ज़्यादा खुश होता है। और आप लोग के कमेंट ज़्यादा करके मैं मॉर्निंग के टाइम पे पढ़ती हूँ या कभी-कभी तो फ्री बैठी रहती हूँ ना दोपहर के टाइम पे, तो भी मैं आप लोग के कमेंट्स तो वो रीड करती हूँ और आप लोग के रिप्लाई भी करती हूँ। बहुत अच्छा लगता है। बस ऐसी पॉजिटिविटी चैनल पे बना रहे और क्या चाहिए लाइफ में, है ना। तो अभी रिशांक के पापा जो है वो अभी लाने गए हैं फ़िश, क्योंकि आज बनाने वाली हूँ मैं फ़िश। तो आज बहुत दिन के बाद हम लोग खाने वाले मछली, क्योंकि जैसे कि आ, हमारे यहाँ पे आप लोग ने ब्लॉग देखा ही होगा, नहीं देखा तो जाके देख लीजिए पिछला ब्लॉग। मेरे घर में ससुराल में मैं गई थी तो महामृत्युंजय जब का पूजा हुआ था, तो उस पूजा की वजह से सवा महीना पंडित जी ने मना किया था हमें नॉनवेज नहीं खाने के लिए। और सवा महीना मीन्स एक महीना सात दिन, और उसके बाद था कि फिर पूरा छठ पूजा भी हम लोग नहीं खाते हैं हमारे बिहार में, आ, फिर दशहरा में भी नहीं खाते हैं, मतलब नवरात्रि के टाइम पे भी नहीं खाते हैं। तो इन दिनों मैंने नॉनवेज खाया ही नहीं और इतना बिल्कुल खाना भी ना अच्छा नहीं लग रहा था। देखिए जो लोग नॉनवेज नहीं खाते उनके लिए तो ये कहना ही बेकार है, लेकिन जो लोग नॉनवेज खाते हैं उनको पता ही है कि कितना अच्छा लगता है नॉनवेज, और बिना नॉनवेज का तो खाना का टेस्ट ही नहीं आता है। तो बस वही बात है। सो आज बहुत अरसे के बाद मैं खाने वाली हूँ मछली। और पहले दिन मछली बनाई, ऐसे तो खाने का मन मटन कर रहा था, लेकिन पहले दिन था तो मैंने कहा चलो मछली मंगा लेती हूँ, मछली खा लूँगी। यहाँ पे मैं नहा के पूजा का बर्तन जो है वो धो लेती हूँ। और आज पूरा फ्रिज साफ़ हुआ है ना, तो यहाँ पे देखिए ये जो है ना मतलब फ्रिज साफ़ नहीं हुआ है, फ्रिज का जो वो होता है ना रैक वैक सेल्फ जो होता है ना, और बकेट वो सब धोया है और बाकी सारा फ्रिज के निकाली हूँ। आज फ्रिज भी मुझे जो है ना क्लीन करना है। ठंडा का टाइम पे ना इतना जल्दी समय बीत जाता है ना, पता ही नहीं चलता फ्रेंड। और सुबह से लेके रात कब हो जाता है बिल्कुल पता नहीं चलता है। और का अगर आप सुबह जल्दी ना उठिएगा ना तो काम भी नहीं होगा और कुछ भी नहीं होता है, और टाइम से पहले मतलब काम कंप्लीट ही नहीं होता है। आज रिशांक के स्कूल में ना वो था, उसका रिज़ल्ट था, तो उसको आज जाना नहीं था। उसके बाद मैं आ चुकी हूँ घर में पूजा करने का तुलसी मैया और भोले बाबा को जल चढ़ाने के लिए। तो बस यहाँ पे पूजा जो है वो कर लेते हैं देखिए। और अभी भोले बाबा को दूध भी चढ़ाऊँगी, क्योंकि आज जब दूध वाले दूध लेके आए थे ना, उसी टाइम पे दूध मैंने निकाल दिया था थोड़ा सा भोले बाबा को चढ़ाने के लिए। उनका तो फेवरेट है दूध, तो बस दूध से ही उनका अभिषेक कर देती हूँ। और आप लोग प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, और जो लोग चैनल पे न्यू हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके बाद सीधे मैं किचन में आके मसाले की तैयारी जो है ना वो कर रही हूँ। यहाँ पे लहसुन जो है वो मैं छील रही हूँ। मछली में तो लहसुन, सरसों, प्याज और थोड़ा बहुत जो ड्राई मसाले हैं वही मैं रखती हूँ। तो बस यहाँ पे वही कर रही हूँ। साइड साइड में मैंने दूध बैठा दिया है, तब तक दूध भी जो है बॉईल हो जाएगा, क्योंकि मिल्क नहीं बॉईल होता है ना, मैं ना भूल जाती हूँ। कभी कभी होता है कि मिल्क मैं ऐसी रख देती हूँ और मेरे दिमाग से ना बिल्कुल ही निकल जाता है, तो मैं वो चीज़ नहीं कर पाती हूँ। तो इसीलिए जैसे ही मैं किचन में आई तो पहले मैं मिल्क को चढ़ा दी हूँ कि कम से कम वो बॉयल हो जाए, तब तक मैं इधर जो है लहसुन जो है वो छील लूँगी। और साइड में आप लोग देख सकते हैं फ्रिज का सेल्फ़ जो है आज साफ़ की हूँ, प्लस फ्रिज के सेल्फ़ के ऊपर जो मैट रखती हूँ उसको भी आज क्लीन हुआ है। तो आज थोड़ी बहुत क्लीनिंग्स के भी काम हुए थे सुबह के टाइम पे। और रंजना जा आके बर्तन वर्तन जो था वो सब भी धो ली थी, और अभी मैं जा रही हूँ ये सब काम करने के लिए। अब चलिए ये सब फटाफट से मसाले जो है ना वो पीस लेते हैं, उसके बाद बाकी का जो काम है वो आगे करेंगे। वैसे हस्बैंड मछली तो हस्बैंड ही बनाएंगे, क्योंकि आ, वो ही बनाएंगे। उन्होंने कहा कि मैं बना लेता हूँ मछली, तब तक तुम जो है इधर का जो बाकी काम जो है वो कर लो। तो मैंने कहा कि ठीक है तब तक, क्योंकि किचन में हमारी मछली उछली बनता नहीं है, सब कुछ बर्तन ना नॉनवेज बनाने का बर्तन वर्तन अलग है, तो इसी वजह से हस्बैंड उधर बना लेंगे और उनके चैनल पे आपको मछली का वीडियो जो है वो देखने को मिलेगा। तो मेरे हस्बैंड के चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए राहुल डॉट अंतरा पे जाइए और राहुल डॉट अंतरा को सब्सक्राइब कीजिए, और बहुत प्यारे प्यारे ब्लॉग्स आते हैं उस पर, हंसी मजाक फ़नी वीडियोस, तो उसको इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इन्जॉय कीजिए वीडियोज़ को। यहाँ पे मैं ना चावल बैठा रही थी, मैंने कहा जब तक उधर काम करती तब तक मैं चावल जो है वो बैठा देती हूँ। हमने ब्रेकफास्ट नहीं किया था, सुबह में ही हमने चाय और बिस्किट खाया था बस, और उसके बाद हमने कुछ भी खाया नहीं था। हस्बैंड मछली लेके आए थे तो उन्होंने कहा मछली बनाते हैं, तब तक मैं सोची कि मैं ना थोड़ा सा वो बना लेती हूँ, जो बनता है ना चाट टाइप का बनता है अमरूद का, वो बना लेती हूँ। तो यहाँ पे अमरूद है, अमरूद को बहुत बंगाल में प्यारा बोलते हैं। मैं बंगाल में शादी से पहले तो रही हूँ ना, तो वहाँ पे प्यारा प्यारा बोलते थे, तो मैं भी यहाँ पे आई थी तो प्यारा ही बोल रही थी, लेकिन अब तो आदत हो गया अमरूद बोलने का। तो बस यहाँ मैं ना तारापीठ गई थी ना, वहाँ पे स्टेशन में, मतलब बहुत पहले जब मैं ट्रेन से गई थी तारापीठ तब का बात बता रही हूँ। स्टेशन पर ना इतना टेस्टी अमरूद का चाट देता है ना कि मैं आपको क्या ही बताऊँ फ्रेंड। वैसे ही चाट बनाने की मैं कोशिश की, बट उनकी तरह मैं नहीं बना पाई।
वो शायद खट्टा वट्टा भी डालते हैं तो मेरे पास नींबू नहीं था, वरना मैं नींबू भी ऐड करती तो यहाँ पे थोड़े बहुत मैंने ड्राई मसाले में रखा और पता नहीं वो लोग कैसे बना लेते, इतना टेस्टी था, मेरा भी टेस्टी बना था, बट उनकी तरह उतना नहीं बना था, शायद मैंने नींबू ऐड नहीं किया था इस वजह से, और उनका तो बहुत अच्छा होता है। तो आप लोग भी अगर तारापीठ जाते हैं, जो वेस्ट बंगाल में तारापीठ है, तारा माता का मंदिर, तो अगर आप लोग भी वहाँ जाते हैं, अगर ट्रेन से जाते हैं तो स्टेशन पे आपको ये चाट अवेलेबल ही होगा, मिलेगा ही, बहुत स्वाद आता है इसमें। हस्बैंड उधर मछली को वॉश कर रहे थे क्योंकि मैंने आपको बताई है कि हम मेरे किचन में मछली वछली नहीं बनता है, तो हस्बैंड को मैं टेस्ट कराने गई थी कि देखिए कैसा लग रहा है, तो उनको भी बहुत ज़्यादा पसंद आया था, तो मुझे भी पसंद आया आया था, तो मैं भी खा रही थी, उनको भी खिला रही थी। कल ही रात में हस्बैंड फ्रूट्स लेके आए थे क्योंकि फ्रूट्स ना ख़त्म हो गया था घर में, बिल्कुल भी फ्रूट्स नहीं था, तो कल मंगवाई हूँ मैं फ्रूट्स, क्योंकि मुझे ना आदत सा है थोड़ा फ्रूट व्रूट खाने का ना, और नहीं खाती हूँ ना तो तबीयत थोड़ा सा और भी लगता है कि मतलब ऐसे खाली बैठी हूँ तो फ्रूट्स खा लेती हूँ तो अच्छा लगता है। तो बस यहाँ पे हस्बैंड अपना मछली बनाने की तैयारी कर रहे थे और मैं यहाँ पे सोफ़े वोफ़े जो है उनको ठीक कर लेती हूँ। मैं दिन भर में कितनी बार सोफ़ा ठीक करती हूँ ना, ये मुझे भी आइडिया नहीं होता है। और ये छोटी सी अलमीरा देख रहे हैं ना फ्रेंड, उसी में नॉनवेज का सारा बर्तन और ये छोटा वाला चूल्हा ऐसे ही रहता है।
हेलो एवरीवन तो अभी हस्बैंड यहाँ पे बना रहे हैं मछली। मैं इधर का काम कर रही थी तो वो अपना इधर का मछली बना लेते हैं, बोले मछली बना लेते हैं इधर में। और मेरा जो मतलब किचन है उसमें तो नॉनवेज बनता नहीं। एक सेकंड कैमरा में इतना लाइट आ रहा है, कुछ ज़्यादा ही फोकस हो रहा है। तो मछली किचन में मेरे बनता नहीं है। तो अभी यहाँ पे वो बना रहे हैं मछली, वो बना रहे हैं। मैं इधर चावल बना ली हूँ, सैलेड काट ली हूँ, मसाला पीस ली हूँ और अभी मैं जा रही हूँ फ्राई मछली खाने के लिए। तो आप लोग से मिलती हूँ थोड़ी देर में।
तो यहाँ पे मेरा मछली जो है वो बनके Finally रेडी हो चुका है। सुपर डुपर यमी टेस्टी मछली, और इसका रेसिपी आपको राहुल डॉट अंतरा चैनल पे मिलेगा, जाके चेकआउट कीजिएगा। यहाँ पे मेरा कुछ पार्सल आया था तो मैं वही देख रही थी, जिसका रिव्यू मैं आप लोग के साथ जल्दी ही शेयर करूँगी। बस अपना प्यार सपोर्ट ये ऐसी बनाए रखिए फ्रेंड्स। और ये कुर्ती ना बहुत अफोर्डेबल है, बट अभी तो मैं इस वीडियो में क्या ही बताऊँ आपको, तो मैं सोची इसको एक्सप्लेन करके मैं बाद में आप लोगों के साथ ना शेयर करूँगी। तो पार्सल्स आते हैं तो मुझे रिसीव करना होता ही है, क्योंकि ब्रांड प्रमोशन का ये सब कुरियर होता है। और यहाँ पे सब लोग कहते हैं दीदी इतने इतने कपड़े लेके आप क्या करती हो, <laughs> तो क्या करूँगी, पहनूँगी, कुछ ऐसा रहता है, कुछ इधर उधर कर देती हूँ, लेकिन कुछ पहनती भी हूँ। तो अभी चलिए सैलेड काट लेते हैं, मछली तो रेडी हो गया है। मैं यहाँ पे सैलेड बना लेती हूँ। उस सैलेड में मैं बना रही हूँ खीरा और उसके बाद प्याज, यही दो चीज़ का बना रही हूँ। और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है खीरा और प्याज का सलाद। मूली भी डाल सकते हैं, टमाटर भी डाल सकते हैं, बट मैं उतना डालने नहीं गई। टमाटर मुझे रख लेती हूँ, बट टमाटर मैं खा नहीं पाती हूँ सलाद में। बहुत लोग टमाटर खाते हैं, पर पता नहीं क्यों मुझे टमाटर सलाद में अच्छा नहीं लगता। हाँ रख देती हूँ, टेस्ट आ जाता है, बट वो होता है ना कि टमाटर उठा उठा के खाना, वो मुझे अच्छा नहीं लगता उतना।
तो अभी चलिए अभी हम लोग मछली खाते हैं और रिशांक को तो बस खीरा चाहिए। उसको तो खीरा इतना पसंद है ना, इतना ज़्यादा पसंद है कि उसको मैं खीरा देते रहूँ तो खाता रहे। लेकिन उसको खीरे की वजह से ना उसका सर्दी जो है ना वो ख़त्म ही नहीं होता है। उसको अभी भी सर्दी ही हो रखा है। तो खीरा खा मतलब उसको मना भी करो ना कि रिशांक खीरा नहीं खाओ नहीं खाओ, वो कहाँ मानने वाला है, वो खीरा खाएगा ही, किसी कीमत पे वो उसको खीरा जो है ना वो चाहिए ही। तो अभी चलिए हम लोग हॉल में बैठ के खाना खा लेते हैं। तो ये जो प्लेट है ना, बस खा के फेंकने वाला फ्लिप मतलब प्लेट है ये। ये मत समझिए कि ये प्लेट वो वाला है, जैसे कि क्या है डिनर वाला प्लेट ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे रिशांक को देख सकते हो, उसको मैं डांट भी लगा रही थी, कुछ कुछ हरकतें ऐसे सीख गया है तो मैं उसको बहुत डांट लगाती हूँ, क्योंकि देखिए यही बच्चे का एज है कि उनको कुछ भी अगर वो सीख रहा है, कुछ बोल रहा है ना तो शांति मतलब करिए। तो वो क्या कर रहा था, कुछ कुछ ऐसी हरकतें सीखता है ना जिससे मुझे बहुत गुस्सा आता है और मैं उस पर पूरा गाइड करती हूँ कि नहीं तुमको ये काम नहीं करना है, क्योंकि आप अगर आप अभी बच्चे को गाइड कर लोगे ना तो बाद में वो हरकतें वो नहीं करेंगे। लेकिन अभी आप ये बोल के छोड़ दोगे कि अरे बच्चा है, ये काम करने देते भी तो छोटा बच्चा है, तो ये छोटे बच्चे ही ना बाद में जाके ना बड़े बच्चे बन के ना बहुत बदमाशी करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ब्लॉग जो यही एंड करते हैं, बस अभी शांति से खाना खाते हैं और आप लोग से मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। ब्लॉग थोड़ा सा ही पसंद आया फ्रेंड तो प्लीज़ चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा। और जो लोग मेरे चैनल को ज्वाइन कर रहे हैं, thank you so much guys, thank you so much. और तब तक के लिए बाय बाय, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हमेशा अपनी लाइफ में खुश रहिए फ्रेंड।